हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Jara Hatke Hindi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज ही हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जन्माष्टमी के दिन भूल कर भी आप ना करें ये पांच काम। दोस्तों, श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को रोहिणी नक्षत्र में मध्यरात्रि में हुआ था। स्मार्त संप्रदाय के अनुसार इस साल जो जन्माष्टमी का त्यौहार है वह चौदह अगस्त के दिन मनाई जाएगी। वहीं वैष्णव संप्रदाय के अनुसार यह जन्माष्टमी पंद्रह अगस्त को मनाई जाएगी। दोस्तों, इस दिन कुछ ऐसे काम हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए। अगर हम यह काम करेंगे तो हम पे श्री कृष्ण की कृपा कभी नहीं होगी और हमारे घर में आए दिन लड़ाई झगड़े और दरिद्रता बनी रहेगी। आइए हम आपको बताते हैं कि ये कौन से काम हैं जो कृष्ण की जन्माष्टमी वाले दिन हमें बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। पहला काम, जन्माष्टमी वाले दिन किसी भी व्यक्ति को शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज, जन्माष्टमी वाली रात को किसी भी व्यक्ति को एक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तीसरी जो बात है, जन्माष्टमी वाले दिन यदि किसी महिला को मासिक धर्म हो रहा है तो उन्हें भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति को नहीं छूना चाहिए। जन्माष्टमी वाले दिन किसी भी व्यक्ति को, किसी भी महिला को अपशब्द नहीं कहने चाहिए। जन्माष्टमी वाले दिन मांस का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर घर में कोई उपवास रखता हो तो उस घर के किसी भी सदस्य को मांस का सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो जो व्यक्ति उपवास रखता है उसको उसका फल नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, हमें जन्माष्टमी वाले दिन ये पांच ऐसे काम हैं जो हमें भूल कर भी नहीं करने चाहिए। यदि आप यह कार्य नहीं करेंगे तो भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी और इस दिन केवल श्री कृष्ण की भक्ति में लीन होना चाहिए। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसको अधिक से अधिक लाइक शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।